हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका EXAM NEWS BY-JK में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Bihar daroga के PT exam जो होने वाला है वह कब होगा, ये कोरोना काल जो है दोस्तों कितना लंबा खींच सकता है इस एग्जाम को और कितनी देरी हो सकती है इस पीटी एग्जाम में, इसके बारे में बात करेंगे। साथ ही में Bihar daroga का जो अंतिम परिणाम यानी कि final merit list आना है, जिनका, जिन कैंडिडेट का फिजिकल खत्म हो गया है, आप लोग को पता है कि 22 मार्च से जो फिजिकल था वह 12 अप्रैल तक था, वह खत्म हो गया था और इसका जो अंतिम परिणाम है final merit list है दोस्तों, यह कब आने की संभावना है, कितनी देरी इसमें हो सकती है, सारा कुछ आप लोग को आज इस वीडियो में बताया जाएगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे। चैनल पे अभी तक नहीं है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के जो न्यूज है हम अपने चैनल पे लाते रहते हैं एग्जाम से रिलेटेड। तो अगर नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि कितना जो है Bihar daroga PT exam में देरी हो सकता है और यह अंतिम परिणाम जो है यह कब आ सकता है। चलिए सारी चीज़ को हम लोग देख लेते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया है कि दरोगा की शारीरिक परीक्षा खत्म, रिजल्ट का इंतजार। तो बहुत सारे कैंडिडेट जो है रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, इसका जो है final merit list का रिजल्ट का इंतजार किया जा रहा है। तो आइए मैं आप लोग को सारी चीज़ें जो है पढ़कर बता देता हूं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ बताया गया है कि दरोगा, सार्जेंट और सहायक जेल अधीक्षक की बहाली के लिए अब अभ्यर्थी को रिजल्ट का इंतजार है। प्रारंभिक और मुख्य लिखित परीक्षा के बाद शारीरिक दक्षता परीक्षा भी पूरी हो चुकी है। तो पीटी मेंस तो पहले ही खत्म हो गया था आप लोग का, साथ ही में फिजिकल भी दोस्तों समाप्त हो गया है, फिजिकल भी आप लोग का ले लिया गया है, आप लोग को पता ही होगा। साथ ही में दोस्तों बोला गया है कि कोरोना संक्रमण की दूसरे लहर ने जल्द रिजल्ट जारी होने की संभावना पर ग्रहण लगा दिया है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं आप लोग का रिजल्ट में जो है देरी हो सकता है, क्योंकि कोरोना का दूसरा लहर आप देख सकते हैं फिर से बिहार में लॉकडाउन लगाया जा रहा है, तो आप लोग के रिजल्ट में कुछ ना कुछ देरी हो सकती है। साफ-साफ लिखा गया है यहाँ पे कि रिजल्ट जारी होने की संभावना पर जो है ग्रहण लगा दिया गया है कोरोना के दूसरे लहर के चलते। ऐसे में अभ्यर्थियों का इंतजार थोड़ा लंबा हो सकता है। तो यहाँ बताया गया दोस्तों आप लोग को कि आपका इंतजार थोड़ा लंबा हो सकता है। यहाँ अगर सूत्रों के मुताबिक बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के कई कर्मी कोरोना संक्रमित हो गए हैं। तो जो कि बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के कई कर्मी हैं जो दोस्तों, जो कि रिजल्ट जारी करते हैं, जिनके द्वारा रिजल्ट जारी किया जाता है, वो कई सारे जो है कर्मी कोरोना संक्रमित यानी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इनमें कुछ अधिकारी भी शामिल हैं। तो इनमें कई भी, कई ऑफिसर भी जो है कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। तो इसीलिए दोस्तों आप लोग का जो रिजल्ट है उसमें कुछ देरी हो सकता है। प्रारंभिक और मुख्य लिखित परीक्षा के बाद 22 मार्च से शारीरिक दक्षता यानी कि फिजिकल जो है आप लोग को 22 मार्च से लिया गया था। साथ ही में दोस्तों यह 22 अप्रैल तक चला था आप लोग को फिजिकल, आप लोग को पता ही है। शारीरिक परीक्षा के दौरान कोरोना से बचाव के लिए तमाम एहतियात बरते गए थे, यहाँ तक कि अधिकारियों को, कर्मचारियों को फेस शील्ड भी मुहैया कराया गया था, पूरा ढका हुआ था शरीर दोस्तों। लेकिन फिर भी कई जो है कर्मचारी आप लोग को कोरोना पॉजिटिव यहाँ पे पाए गए हैं और इसके कारण कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के कारण जब तक वो स्वस्थ नहीं होते हैं और जब तक अच्छे तरीका से फिर से जो है जो पूरा जो सिस्टम वो कंट्रोल में नहीं आ जाता है तब तक आप लोग के रिजल्ट में कुछ ना कुछ देरी आप लोग को हो सकता है। साथ ही में दोस्तों बात कर ले, कराया गया था, बावजूद इसके कुछ कोरोना संक्रमित पाए गए। जांच रिपोर्ट आने के बाद काफ़ी सावधानी बरती जा रही है। तो अभी काम जो है आप लोग का काम का जो प्रोसेस है बहुत ही स्लो चल रहा है, क्योंकि जितने भी हैं सारे आप लोग के दोस्तों अपने बचकर ही काम कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि जब वहाँ कोरोना पॉजिटिव कई जो है कर्मचारी निकल गए हैं तो सारे जो है थोड़ा सा बच करके काम करने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ देख सकते हैं वर्ष 2019 में शुरू थी चयन प्रक्रिया, आप लोग जानते हैं। शारीरिक दक्षता परीक्षा के बाद अब अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थियों का रिजल्ट जारी करना है। हालांकि मेरिट लिस्ट तैयार करने से पहले आयोग को हजारों अभ्यर्थियों के अभिलेख की जांच करनी होगी। सब कुछ ठीक ठाक रहने की सूरत अप्रैल के आखिरी तक रिजल्ट जारी हो सकता है। तो दोस्तों बोल रहा है कि सब कुछ ठीक ठाक रहने के सूरत में अप्रैल के आखिरी तक, यानी कि अप्रैल महीने के लास्ट तक जो है आप लोग का रिजल्ट आने का संभावना है। तो अगर सब कुछ ठीक ठाक रहता है तो, लेकिन दोस्तों अगर आप लोग का सब कुछ ठीक ठाक नहीं रहेगा तो अप्रैल का जो लास्ट वीक है वह भी खत्म, मई में भी आपका रिजल्ट आ सकता है, मई के फर्स्ट वीक में। तो आशा कीजिए कि सब कुछ ठीक हो जाए जल्दी से और आपका रिजल्ट जो है अप्रैल के लास्ट तक आप लोग का रिजल्ट जारी कर दिया जाए। साथ ही बोला गया है दोस्तों आयोग के कई कर्मियों के कोरोना संक्रमित होने के बाद यह काम प्रभावित हुआ है। अभिलेखों की जाँच जब तक पूरी नहीं हो जाती तब तक मेरिट लिस्ट बनाना संभव नहीं है। तो मेरिट लिस्ट अभी आप लोग का नहीं बना है, जब तक जो है दोस्तों आप लोग के अभिलेखों का जांच नहीं हो जाएगा कुछ कैंडिडेटों का, तब तक मेरिट लिस्ट आप लोग का नहीं आएगा। आशा है कि अगर सब कुछ ठीक ठाक रहता है तो अप्रैल के लास्ट वीक में आप लोग का जो है रिजल्ट दिया जा सकता है। ऐसे में आशंका जताई जा रही है कि दरोगा, सार्जेंट और सहायक जेल अधीक्षक के लिए अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थियों के परीक्षा परिणाम में विलंब हो सकता है, यानी कि देरी हो सकता है। अगर कोरोना का लहर जो है दोस्तों थोड़ा बहुत कम हो जाता है तो अप्रैल के लास्ट तक जो है आप लोग का रिजल्ट आने की कुछ संभावना बन जाती है। लेकिन अगर कोरोना इसी तरह से कहर ढाता रहा तो आप लोग का रिजल्ट कहीं ना कहीं डिले हो सकता है और कुछ देरी आप लोग को रिजल्ट देखने में आप लोग को मिल सकता है दोस्तों। तो दोस्तों जब तक आप लोग का इसका रिजल्ट फाइनल रिजल्ट नहीं दिया जाएगा तब तक पीटी होने की कोई भी संभावना नहीं है, क्योंकि आप लोग जानते ही हैं दोस्तों कि एग्जाम में बहुत सारे कैंडिडेट अपेयर होते हैं। यहाँ तो मेरिट लिस्ट जारी करने में तो मात्र कुछ कर्मचारी ही रहते हैं जो वहाँ बैठ करके मेरिट लिस्ट तैयार करते हैं, लेकिन एग्जाम में आप लोग समझ सकते हैं कि कई सारा एग्जाम जो है कैंसिल किया जा रहा है बिहार सरकार के द्वारा। तो पीटी एग्जाम अभी जब तक कोरोना का लहर थम नहीं जाता है, जब तक कोरोना का असर खत्म नहीं हो जाता है, तब तक PT exam दोस्तों अभी आप लोग की होने की कोई उम्मीद नहीं है। इसका कोई भी डेट नहीं बताया गया है आप लोग के लिए। तो अगर आप लोग का कोरोना का लहर जैसे जैसे कमता है तो आप लोग का पीटी का एग्जाम भी तुरंत करवा लिया जाएगा सरकार के द्वारा, क्योंकि ये कोरोना के चलते दोस्तों बहुत सारा चीज़ प्रभावित हो रहा है और इसीलिए आप लोग का PT exam भी स्थगित हो चुका है। दोस्तों कोरोना की वजह से लग सकता है रिजल्ट पर कुछ दिनों का ग्रहण, ये तो आप लोग को बता ही दिए। शारीरिक परीक्षा के दौरान आयोग के कुछ कर्मी संक्रमित हो गए थे और इसी कारण जो है ग्रहण आप लोग के जो है रिजल्ट पे लग रहा है। लेकिन पीटी वाले के कैंडिडेट की बात करें कि जो कि पीटी देने वाले हैं, इस बार जो दरोगा नए नई भर्ती जो आई थी उसके पीटी के एग्जाम की बात कर ले दोस्तों, तो इसका पीटी एग्जाम में भी आप लोग का डिले हो सकता है। जब तक कोरोना के हालात जो है ठीक ठाक नहीं हो जाते हैं तब तक आप लोग के पीटी के एग्जाम होने की कोई भी संभावना नहीं है। तो आप लोग वेट करें दोस्तों, देखिए अब कब तक कोरोना का ये जो लहर है थोड़ा थमता है और उसके बाद जैसे ही थमेगा आप लोग का पीटी का एग्जाम भी हो जाएगा। तो आप लोग तैयारी करते रहे दोस्तों, तैयारी में अपनी कोई कमी नहीं छोड़े। आप लोग को पीटी का जो एग्जाम होगा इसके लिए कोई भी ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा आप लोग का, क्योंकि जैसे ही कोरोना का लहर खत्म होगा सरकार के द्वारा तुरंत एग्जाम करवा लिया जाएगा। तो आप लोग जो है पीटी की तैयारी करते रहें। साथ ही में दोस्तों आप लोग के लिए स्पीडी बुक, लूसेंट बुक, ये सारा बुक जो है हम आप लोग के लिए पढ़ा चुके हैं। तो अगर आप लोग अभी तक उन वीडियो को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप उन वीडियो को देख सकते हैं और अपनी तैयारी को और अच्छे तरीका से कर सकते हैं। तो दोस्तों अपनी तैयारी को बरकरार रखिएगा। पीटी वाले जितने भी कैंडिडेट हैं अपनी तैयारी पे कोई भी ढिलाई नहीं कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि कभी भी कोरोना का लहर जैसे ही थमेगा तुरंत आप लोग का एग्जाम करवाया जाएगा। तो इसीलिए आप अपनी तैयारी को जो है ज़बरदस्त तरीके से रखें। जिस भी कैंडिडेट का पिछले बार सिलेक्शन नहीं हुआ है वो कैंडिडेट अच्छे तरीका से जो है आप पीटी के तैयारी में जुटे रहें। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण पोस्ट है, दरोगा का पोस्ट एक बहुत ही गौरवान्वित पोस्ट होता है और इसकी तैयारी अगर कर रहे हैं तो मन तन से इसकी तैयारी करते रहें, क्योंकि जैसे ही कोरोना का लहर थोड़ा थमेगा आप लोग का तुरंत जो है एग्जाम करवा लिया जाएगा। चलिए दोस्तों आज की वीडियो में जो भी जानकारी थी आप लोग को हम दे पाए, आशा करते हैं कि आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अभी तक नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके या फिर एग्जाम रिलेटेड कोई भी न्यू अपडेट आती है तो मैं आप लोग को दे सकूं। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।